हमारे मन में कोई घटा और भाग नहीं होता, सिर्फ जोर और गुणा होता है मैं नकारात्मक विचारों को हटा कर सिर्फ सकारात्मक विचार रखूंगा आपको शुबकाम ना है पर ये नहीं हो पाएगा आपको बस थोड़ा ध्यान देना होगा कि ये काम कैसे करता है। आप देखेंगे कि आप जो हैं और जो आपने एकर्ठा किया है उसमें फर्क है। आप देखेंगे कि आप बंदर के बारे में मत सोचिए। बंदर का विचार न करने की कोशिश करें। आप देखेंगे कि आप बंदरों से भरे हुए हैं तो मैं कह रहा हूँ कि ये आपके मन का स्वभाव है क्योंकि इस मन में तीनों पेडल रेस बढ़ाने वाले हैं। ब्रेक या कलच नहीं हैं। आप जो भी दबाएंगे ये और तेज भागेगा। ऐसे मन के होते हुए नैतिक और धार्मिक शिक्षकों ने सिखाया है कि बुरी चीजों के बारे में मत सोचो। तब से वे हमेशा यही करने लगे। आप मन को ऐसे बिलकुल नहीं संभाल सकते, इसके लिए आत्मग्यान जरूरी नहीं है। अगर आप दो मिनिट आखे बंद करें, तो आप जान जाएंगे कि आप इस मन के साथ कोई जबरदस्ती नहीं कर सकते। तो मैं बुरे विचार हटाना चाहता हूँ, इस दिशा में कभी मत जाएंगे, क्योंकि आप जो हटाना चाहेंगे, वो आपका गुण बन जाएगा, वो हमेशा हवी रहेगा। तो मुझे क्या करना चाहिए, बात ये है कि मन की बुन्यादी प्रक्रिया को समझे बिना, क्योंकि अमारा मन, इंसानी मन, धर्ती का सबसे जटल कम्प्यूटर है, सभी सूपर कम्प्यूटर्स भी इसी से निकले हैं, अब ऐसा है तो क्या ये ज़रूरी नहीं है कि हम इसके काम करने का तरीका समझें, अगर आप मुझसे पूछें तो इसका एक सरल पहलू ये है कि हमारे मन में कोई घटा और भाग नहीं होता, सिर्फ जोड और गुणा होता है, अगर आप इससे कुछ हटाना चाहेंगे तो ये कहेगा एक और, अगर आप बहुत जोर देंगे तो ये कई गुणा हो जाएगा, ऐसे मन में आप अच्छा और बुरा पहचान कर उन्हें हटाने की कोशिश मत कीजे, सबसे पहले हमें ये समझना होगा, कि आपका ये मन और शरीर आपकी सिवा के लिए ही है, आपका जीवन महत्वपून है, शरीर और मन वे साधन है, जिने हमारी सिवा करनी चाहिए, अगर आप किसी गाड़ी में बैठें, तो उसे वहीं जाना चाहिए, जहां आप जाना चाहते हैं, अगर वो अपने हिसाब से चलने लगे तो उसका फाइदा क्या है वो सिर्फ परिशानी होगी फिलहाल दुर्भाग्य से ज्यादतर मनुष्य इंसानी मन की इस शांदार संभावना को एक परिशानी एक समस्या की तरह अनुभव कर रही हैं ये आपके पास मौजूद सबसे सुंदर चीज है बस आपको इसके काम करने के तरीके पर थोड़ा ध्यान दिना होगा सबसे पहले यही करना होगा इसी कारण हम एक सरल सी चीज इशाक्रिया लेकर आए ये आपको आपकी शारीरिक और मानसिक प्रक्रिया से अलग करने के लिए है आप जैसी एक चीज है जो मौजूद है ये आपके सभ अगर आप अपनी आखों की खिड़की से बाहर देखते हैं, पर आखें बंद कर लेने पर आपका अस्तित्व खो नहीं जाता, आपका अस्तित्व तब भी होता है, तो अपने विचारों और भावनाओं से परे भी आप मौजूद हैं। आप हैं, उसका अनुभव करने की जरूरत है, ऐसा क्यों है कि अपने होने के सबसे महत्वपून पहलू को आप अपने अनुभव में नहीं आने दे रहें। अपनी मानसिक प्रक्रिया और शारिरिक प्रक्रिया से दूरी बना लेना, यही कष्टों का अंत है, क्योंकि इंसान केवल दो तरह के कष्टों से गुजरता है, शारिरिक कष्ट और मानसिक कष्ट, जब आप खुद के और मन के बीच, खुद के और शरीर के बीच थोड़ी द पाएगा, सौ प्रतिशत ये काम नहीं करने वाला, क्योंकि कोई विचार हटा नहीं सकता, उन्हें कुछ समय तक टाला जा सकता है, तो जब बुरे विचार आते हैं, आप कहें राम राम, शिव शिव जो भी आप कहें, पर ये सिर्फ उनसे बचना हुआ, वो चले नहीं जाते जिस पहले आप उन्हें रोकते हैं, वे बड़ी ताकत से फिर आएंगे, वरना वे आपके सपनों में वापस आजाएंगे, तो ये बहुत महत्वपून है, सबसे पहले आपको समझना होगा कि आपका गुसा, नाराजगी, आपका जो डर है, जो भी नकारात्मकता आप कर रहे हैं, सौभाग्य से जीवन ऐसे काम नहीं करता, अगर मैं जहर पीता हूं तो मैं मरूंगा, मेरे जहर पीने पर आप नहीं मरेंगे, तो हमें ये समझना होगा, जहर से मेरा मतलब है, आज आप इसकी जाँच करा सकते हैं, फिलहाल आपका खून कैसा है, फिर पांच म ये सवाल एक तरह की मजबूरी से आ रहा है, कुछ मत कीजे, बस आराम से बैठिये और बस जीवन प्रक्रिया पर ध्यान दीजे, शायद आपके दिल की धरकन या आपकी सांस, शायद जीवत होने की अनुभूती, आप कितने समवेदन शील या बोध पाने की काबलियत रख जो आपको जीवन का संकेत देता हूँ, बस उस पर कुछ समय तक ध्यान दीजे, धीरे धीरे आप देखेंगे कि आप और आपने जो इकठा किया है, उनमें एक दूरी आ गई है, इकठा की गई चीजे हैं आपकी शारिरिक प्रक्रिया और मानसिक संभावना या फिर मानसिक आस तवे वस्त दा